नमस्कार दोस्तों, सभी मित्रों का फिर से हमारे YouTube channel Dksaini Study Point में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों पल पल की अपडेट पाने के लिए दोस्तों सब्सक्राइब अभी से कर लीजिए, क्योंकि खुशखबरी आपके लिए आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, PTT 2024 में जिन भी विद्यार्थियों को कोई भी कॉलेज नहीं मिला है, या फिर दोस्तों ऐसे भी विद्यार्थी हो सकते हैं जिन्होंने कोई भी Counselling नहीं करवाई है, या तो उन्होंने फर्स्ट Counselling नहीं करवाई है या फिर उन्होंने सेकंड Counselling भी नहीं करवाई है, तो आप सभी के लिए खुशखबरी है। खुशखबरी मैं इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारी जो है यहाँ पर क्वेश्चन है कि छठी लिस्ट आएगी या फिर थर्ड Counselling होगी या upward movement होगा, कुछ भी यहाँ पर जो है दोस्तों हो सकता है। इसके लिए न्यूज़ आ चुकी है, जो भी आपके सवाल थे, जो भी डाउट थे, सारा दोस्तों इस वीडियो के अंदर क्लियर होने वाला है। इसलिए वीडियो को पूरा देखना। और जो भी हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं या रोजाना हमारी वीडियो को तो देखते हैं, लेकिन सब्सक्राइब यदि उन्होंने नहीं कर रखा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का एक बटन है, उसको दबाना और साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना। इससे क्या होगा कि आगे जो भी वीडियो आएगी उसकी सूचना आपको मिल जाएगी। और दोस्तों वीडियो आप ही के लिए है, तो आप वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, लाइक ज़्यादा से ज़्यादा करें, इस वीडियो को शेयर कर देना। चलिए दोस्तों मैं बता देता हूँ न्यूज़ क्या है और इसके अंदर यह भी बताऊँगा कि सीटें कितनी खाली रह गई हैं। देखिए दोस्तों करते हैं स्टार्ट यहाँ पर। दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के बाद में ही आप कमेंट करें, यदि कोई डाउट रहता है तो वीडियो को एक बार पूरा देख लीजिए, तभी आपको समझ में आएगा। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, रिपोर्टिंग की अंतिम डेट आज है। जैसा कि मैंने कल वीडियो बनाकर भी आपको बता दिया था, फीस जमा कराने की लास्ट डेट थी 18 तारीख और आज 19 तारीख है और आज लास्ट डेट है रिपोर्टिंग करवाने की। जिन्होंने फीस जमा करवा दी है वो फटाफट से रिपोर्टिंग करवा दीजिए। अब यहाँ पर देखिए बीएससी बीएड में सबसे ज़्यादा सीटें खाली रह गई हैं, चार हज़ार सात सौ तिरासी सीटें खाली रह गई हैं। अब देखिए एक एक न्यूज़ पढ़ के सुना रहा हूँ ताकि समझ में आ जाएगा। PTT में दो वर्षीय बीएड में बारह सौ उनतीस सीटें और चार वर्ष में सात सौ सैंतालीस सीटें ही भर पाई हैं। अब यहाँ पर देखते हैं कि खाली सीटें कितनी हैं और क्या चांस किसके बन रहे हैं, छठी लिस्ट के या फिर थर्ड Counselling के। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, प्रदेश के बीएड कॉलेजों में प्रवेश के लिए आयोजित PTT के सेकंड राउंड Counselling के बाद में रिपोर्टिंग का दौर अभी भी जारी है। अब तक दो वर्षीय बीएड में बारह सौ उनतीस और चार वर्षीय बीएड में सात सौ सैंतालीस सीटें भर पाई है। इसमें दो वर्षीय बीएड में तो अब केवल बारह सौ तिरानवे सीटें ही खाली रह सकती है। वहीं चार वर्षीय बीए बीएड में तेरह सौ बासठ सीटें बची हैं। मगर बीएससी बीएड में अब शेष बची सीट कितनी है, चार हज़ार सात सौ तिरासी सीटें। ये भरना दोस्तों मुश्किल है। यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, अभ्यर्थियों को आवंटित कॉलेजों में 19 सितंबर तक रिपोर्टिंग करनी होगी। इसके बाद में सीटें खाली रहने पर, अभी देखिए और भी यहाँ पर जो है सीट खाली रह सकती है या भरी जा सकती है। इसके लिए दोस्तों कल यहाँ पर पूरा का पूरा बायोडाटा इस न्यूज़पेपर के अंदर आ जाएगा, तो न्यूज़पेपर को भी आप पढ़ते रहें। वैसे दोस्तों जो भी अपडेट आएगी आपको बता दिया जाएगा। यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, इसके बाद में अर्थात आज 19 सितंबर तक और 19 सितंबर तक रिपोर्टिंग कराने की लास्ट डेट है। इसके बाद में सीटें खाली रहने पर तीसरे राउंड की Counselling होना संभव है, अर्थात तीसरी Counselling दोस्तों हो सकती है, जो कि एक खुशखबरी की बात है। जिन भी विद्यार्थियों ने अभी तक कोई भी Counselling प्रक्रिया नहीं करवाई है या Counselling में भाग नहीं लिया है, उस विद्यार्थी को इस वीडियो को शेयर कर देना ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि तीसरी Counselling यहाँ पर हो सकती है। अब आपके पास डायरेक्ट छठी लिस्ट नहीं आएगी, जो वेटिंग लिस्ट जारी होती है वो नहीं आ सकती है। तीसरी Counselling यहाँ पर हो सकती है। और दोस्तों यहाँ पर देखिए, दो वर्षीय बी ए बी एड में सेकंड राउंड की Counselling में रिपोर्टिंग के बाद 2522 सीटें खाली रही थी, इनमें से अब तक बारह सौ उनतीस सीटें ही भर पाई है। ये बी ए बी एड की न्यूज़ है। उसके बाद में आगे जैसे जाएंगे तो बी एस सी बी एड में देखिए क्या लिखा हुआ है। बी एस सी बी एड में लिखा हुआ है कि कुल 20,925 सीटों में से 15,936 सीटें ही भर पाई थी, चार हज़ार नौ सौ निवासी सीटें खाली रही थी। इसके लिए सीटों से दोगुने अभ्यर्थियों को आवंटन किया गया था। आपने देखा होगा जो पांचवी लिस्ट जारी हुई थी उसमें दो गुना अभ्यर्थियों को जो है इसमें कॉलेजों का आवंटन हुआ, हुआ था। उसके बाद में भी दोस्तों यहाँ पर जो है केवल 206 सीटें ही जो है भर पाई है और चार हज़ार सात सौ तिरासी सीटें जो है खाली रह गई हैं। अर्थात बी एस सी बी एड के अंदर जो रुझान है वो कम दिखाई दे रहा है। अब दोस्तों तीसरी Counselling यहाँ पर हो सकती है। आज लास्ट डेट आपको पता है रिपोर्टिंग करवाने की, उसके बाद में मेन आंकड़े यहाँ पर जारी हो जाएंगे और तीसरी Counselling की सूचना आपको वेबसाइट पर मिल जाएगी या फिर न्यूज़पेपर के अंदर मिल जाएगी। इसलिए पल पल की अपडेट हम हमारे चैनल पर वीडियो बनाकर आप तक पहुंचाते रहते हैं, इसलिए सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब जरूर करें और दोस्तों लाइक जरूर करें वीडियो को। कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। रही बात upward movement की, तो upward movement दोस्तों अब की बार नहीं हो रहा है। जो भी विद्यार्थी ये सोच रहे हैं कि कॉलेज हमको दूर मिला है upward movement हो जाएगा क्या, upward movement नहीं हो रहा है इस बार, upward movement नहीं होगा। कॉलेज चेंज करवाने का जो सिस्टम है वो ख़त्म कर दिया upward movement का इन्होंने। तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। अब छठी लिस्ट या थर्ड लिस्ट की बात है तो यहाँ पर थर्ड लिस्ट का जिक्र हो रहा है, जो तीसरी Counselling है उसका यहाँ पर जिक्र हो रहा है। तो देखते हैं तीसरी Counselling की सूचना जब भी आएगी आपको बता दिया जाएगा चैनल के माध्यम से, तो सब्सक्राइब कर लेना। चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका धन्यवाद।